देखिए दोस्तों, आज के वीडियो में हम काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी समझने वाले हैं कि ज़मीन खरीदने के बाद क्रेता की मृत्यु हो जाती है तो नामांतरण की संपूर्ण प्रक्रिया क्या होगी। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा तब होता है कि जब नामांतरण करवाने में अगर किसी व्यक्ति के द्वारा काफ़ी विलंब किया जाता है, अर्थात देरी से नामांतरण करवाया जाता है, तो ऐसी स्थिति में कई बार ऐसा होता है कि जो ज़मीन खरीदता है उसकी मृत्यु हो जाती है और उसके वारिस जो रहते हैं वे नामांतरण के लिए काफ़ी परेशान हो जाते हैं। तो इस ग्राफ के माध्यम से यह सब कुछ हम समझने वाले हैं। तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने एक काल्पनिक ग्राफ लिया है। इसमें काल्पनिक नाम लिया है श्यामलाल, एक काल्पनिक नाम लिया है रामलाल, और इस रामलाल के एक महेश, एक राकेश और एक श्वेता नाम के पुत्र पुत्री हैं। मतलब इसके तीन पुत्र पुत्री है, जिसमें से एक पुत्र का नाम महेश और एक पुत्र का नाम राकेश है और एक पुत्री का नाम श्वेता है। ठीक है, यह नायब तहसीलदार या तहसीलदार महोदय की न्यायालय है और यह वह विक्रय पत्र है जिसके आधार पर अगर किसी क्रेता की मृत्यु हो जाती है, अर्थात खरीदार की मृत्यु हो जाती है, तो उसके आधार पर नामांतरण कैसे होगा। ठीक है, और यहाँ पर यह ज़मीन है। ठीक है, और इस वीडियो में यह भी समझेंगे कि इस प्रकार के नामांतरण के साथ में कौन कौन से आवश्यक दस्तावेज लगाने ज़रूरी रहते हैं। तो आइए बिना देरी करे इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, यहाँ पर यह श्यामलाल जो है यह इस ज़मीन का मालिक है और यह श्यामलाल जो है यह क्या करता है कि इस ज़मीन को इस रामलाल को बेचना चाहता है और इसके संबंध में इन दोनों के बीच में यह सौदा भी हो जाता है कि यह ज़मीन जो है इस रामलाल को बेच दी गई है। ऐसी स्थिति में यह श्यामलाल और रामलाल दोनों जो है सब रजिस्ट्रार अर्थात उपपंजीयक कार्यालय जाते हैं और इस ज़मीन के संबंध में विक्रय पत्र का निष्पादन इस रामलाल के पक्ष में करवा देते हैं। ठीक है, अब होता क्या है कि यह रामलाल जो है इस विक्रय पत्र के आधार पर जो है अपना नामांतरण नहीं करवा पाता है और काफ़ी वर्ष हो जाते हैं या काफ़ी वर्ष नहीं भी होते हैं, और ऐसी स्थिति में अगर इस रामलाल की जो है मृत्यु हो जाती है, ठीक है, इस रजिस्ट्री के आधार पर, इस विक्रय पत्र के आधार पर इस जमीन के सरकारी कागज में इस रामलाल का नाम दर्ज नहीं होता है और उससे पहले इस रामलाल की जो है क्या होता है, मृत्यु हो जाती है। तो ऐसी स्थिति में कैसे इस विक्रय पत्र के आधार पर ये महेश, ये राकेश और ये श्वेता जो है अपना नामांतरण करवा सकते हैं। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में महेश, राकेश और श्वेता को कौन कौन से दस्तावेज लगाने होंगे और किस प्रकार की कार्रवाई इनको करनी होगी ताकि यह ज़मीन जो है यह इस महेश, इस राकेश और इस श्वेता के नाम पर हो सके। तो देखिए, उसके लिए सबसे पहले इस महेश, इस राकेश और इस श्वेता को क्या करना पड़ेगा कि जो रामलाल जो है जिसकी मृत्यु हुई है, इस रामलाल का मृत्यु प्रमाण पत्र इनको बनवाना होगा। उसके बाद में इस विक्रय पत्र को लेना होगा और आज की तारीख की जो खसरा B1 है अर्थात किश्तबंदी खतौनी है, सरकारी कागज जो है जिसमें कि यह ज़मीन जो है इस श्यामलाल के नाम पर है, वह खसरा और खतौनी जो है उसकी प्रमाणित प्रतिलिपि इन लोगों को निकालनी होगी। अर्थात सबसे पहले इस रामलाल का मृत्यु प्रमाण पत्र, उसके बाद में इस विक्रय पत्र को लेना पड़ेगा और यह ज़मीन जो है आज की तारीख में जो इस श्यामलाल के नाम पर सरकारी कागज में दर्ज है उसकी खसरा और खतौनी इन लोगों को निकालनी होगी। उसके बाद में इन लोगों को महेश, राकेश और श्वेता जो है इन लोगों को एक आवेदन पत्र जो है तैयार करना होगा मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 109 और 110 के तहत, और वह आवेदन पत्र जो है वह तहसीलदार महोदय या नायब तहसीलदार महोदय के समक्ष प्रस्तुत करना होगा। और जो आवेदन पत्र इन लोगों के द्वारा तहसीलदार महोदय के समक्ष पेश किया जाएगा, उस आवेदन पत्र में इन लोगों को यह लिखना होगा कि यह ज़मीन जो है यह इस श्यामलाल के द्वारा इस रामलाल को इस रजिस्टर्ड विक्रय पत्र के माध्यम से, अर्थात जो इसमें दिनांक लिखी है कि इस दिनांक को एक रजिस्टर्ड विक्रय पत्र जो है इस श्यामलाल के द्वारा इस रामलाल के नाम पर निष्पादित किया गया था और चूंकि इसका भूलवश नामांतरण नहीं हो पाया है और इस रामलाल की जो है मृत्यु इतनी इतनी दिनांक को हो चुकी है जो कि मृत्यु प्रमाण पत्र में लिखी होगी, उसका हवाला भी आपको, उसका उल्लेख भी आपको उस आवेदन पत्र में करना होगा। और उस आवेदन पत्र में यह भी लिखना होगा कि इस रामलाल के जो है ये लोग वारिस है, इनके अलावा अन्य कोई वारिस नहीं है, इसलिए इस रामलाल के द्वारा जो ज़मीन क्रय की गई है उस ज़मीन पर, अर्थात इस ज़मीन पर जो है इस श्यामलाल का नाम हटाते हुए इस विक्रय पत्र के आधार पर इस महेश, इस राकेश और इस श्वेता का नामांतरण किया जाए। इस प्रकार का आवेदन पत्र जो है तहसीलदार महोदय के समक्ष इन लोगों के द्वारा या इनमें से किसी भी एक व्यक्ति के द्वारा प्रस्तुत किया जा सकता है। लेकिन उस आवेदन पत्र में सभी लोगों का, अर्थात इस रामलाल के जितने भी वारिस हैं उन सभी के नाम होना जरूरी है और उसमें यह उल्लेख होना जरूरी है कि इस रामलाल के इतने वारिस है। ठीक है, अब उसके बाद में क्या होगा कि तहसीलदार महोदय के द्वारा एक विज्ञप्ति जारी की जाएगी और इस श्यामलाल को भी सूचना पत्र जारी किया जाएगा कि क्या आपके द्वारा इस रामलाल के पक्ष में इस विक्रय पत्र का निष्पादन किया गया है। ऐसी स्थिति में यह श्यामलाल जो है यह नायब तहसीलदार महोदय के समक्ष या तहसीलदार महोदय के समक्ष जहां पर भी इन लोगों ने आवेदन पेश किया है वहां पर यह श्यामलाल भी उपस्थित होगा। उसके बाद में यदि इस श्यामलाल के द्वारा किसी प्रकार की कोई आपत्ति की जाती है तो उस आपत्ति का निराकरण भी नायब तहसीलदार महोदय या तहसीलदार महोदय के द्वारा किया जाएगा।
और उसके बाद में अगर तहसीलदार महोदय और नायब तहसीलदार महोदय को ऐसा लगता है कि हाँ वास्तव में इस रामलाल की मृत्यु हो चुकी है और इस श्यामलाल ने रामलाल को यह भूमि जो है इस विक्रय पत्र के माध्यम से विक्रय की थी, लेकिन इस रामलाल की मृत्यु हो जाने के कारण इस रामलाल का इस पर नामांतरण नहीं हो पाया है और रामलाल के ये लोग जो है महेश, राकेश और श्वेता जो है ये वेदवारी से, तो ऐसी स्थिति में इस ज़मीन पर इस विक्रय पत्र के आधार पर इस महेश, इस राकेश और इस श्वेता का नामांतरण प्रमाणित कर दिया जाएगा और इस प्रकार का आदेश पारित कर दिया जाएगा कि इस विक्रय पत्र के आधार पर इस ज़मीन पर इन लोगों का महेश, राकेश और श्वेता का नाम दर्ज किया जाए और इस श्यामलाल का नाम इस ज़मीन पर से कम किया जाए। इस प्रकार का आदेश तहसीलदार महोदय या नायब तहसीलदार महोदय के द्वारा पारित कर दिया जाएगा और उस आदेश के आधार पर एक अमल आदेश जो है पटवारी महोदय को जारी किया जाएगा, जो कि तहसीलदार महोदय या नायब तहसीलदार महोदय के द्वारा जारी किया जाता है। और उस अमल आदेश के आधार पर मौजा पटवारी महोदय जो है वे इस ज़मीन पर से इस श्यामलाल का नाम हटाते हुए इस महेश, इस राकेश और इस श्वेता का नाम दर्ज कर देंगे। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज की दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।